नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार comics KALA MOTI PART 2। नागराज का वरदान पाकर राजकुमार बहुत प्रसन्न हुआ। फिर वह वहां से आगे बढ़ने की सोच ही रहा था कि निकट बैठा चूहा बोल उठा, राजकुमार, आपने मेरी जान बचाई है, मैं आपका यह उपकार कभी नहीं भूलूंगा। क्या आप मुझे अपने साथ रखना पसंद करेंगे? नागराज के वरदान से राजकुमार को चूहे की बोली तुरंत समझ में आ गई। न जाने क्यों उसे वह चूहा भी बहुत ही अच्छा लगा। अतः वह उसकी बोली में बोला, क्यों नहीं मित्र, आज से तुम मेरे साथ ही रहोगे। अच्छा, अब तुम यहीं रुको, मैं खाने के लिए किसी पेड़ से कुछ फल फूल ले आता हूँ। कहकर राजकुमार एक तरफ बढ़ गया और कुछ देर बाद जब वह वापस लौटा तो उसकी झोली में ढेर सारे फल फूल थे। आओ मित्र, तुम भी मेरे साथ कुछ खा लो। बहुत बहुत धन्यवाद राजकुमार, वास्तव में मुझे भी बहुत जोरों से भूख लगी थी। फिर दोनों मित्र एक वृक्ष के नीचे बैठकर फलाहार करने लगे। कुछ दूरी पर राजकुमार का घोड़ा भी घास आदि खा रहा था। चूंकि राजकुमार काफी थका हुआ था, अतः जैसे ही फलाहार करने के पश्चात वह धरती पर कुछ देर आराम करने के लिए लेटा, उसे गहरी निद्रा ने आ दबोचा, जबकि चूहा जागकर अपने परम मित्र की रक्षा कर रहा था। न जाने राजकुमार कितनी देर तक सोता रहा, लेकिन जब उसकी आंखें खुली तो उसे दूर से एक व्यक्ति आता दिखाई दिया। ओह, वह कोई चिड़ीमार मालूम पड़ता है। जब वह व्यक्ति निकट पहुंचा, कू कू कू, माँ मुझे बचाओ, मुझे बचाओ माँ। ओह, वह बेचारा हंस सहायता के लिए अपनी माँ को पुकार रहा है, पता नहीं इसकी माँ कहाँ होगी। स्वभावानुसार राजकुमार को उस हंस पर भी दया आ गई। ए चिड़ीमार, जरा रुको तो। क्यों भाई, क्या बात है? सुनो भाई, तुम इस हंस को छोड़ दो, यह तुम्हें दुआएं देगा। ही ही ही, यह तो ठीक है भाई कि मैं इसे छोड़ दूं तो यह मुझे दुआएं देगा, लेकिन घर खाली हाथ पहुंचने पर बीवी बच्चे जो बद्दुआएं देंगे उसका क्या होगा? बड़ी मुश्किल से तो आज दिन भर में केवल यही एक मरियल सा हंस हाथ लगा है, पता नहीं इसे बेचकर भरपेट भोजन भी नसीब होगा या नहीं। जाओ भाई जाओ, तुम अपना काम करो और मुझे अपना काम करने दो। ची ची ची। ओह, इस हंस की जान कैसे बचाऊं? इसका रुदन तो अब मुझसे सहा नहीं जा रहा। तभी राजकुमार को अपने गले में पड़े मोतियों के हार का ध्यान आया और उसने तुरंत उस हार को गले से उतार लिया। क्यों भाई, क्या इस हार के बदले तुम इसे छोड़ सकते हो? आए, मोतियों का हार? यह लड़का कोई मूर्ख जान पड़ता है। दूसरे ही पल चिड़ीमार अपने दिल की प्रसन्नता को दिल में ही दबाता हुआ सहानुभूति भरे स्वर में बोला, भाई लगता है तुम्हें इस सुंदर हंस से बहुत प्यार हो गया है। इसे मैं किसी को देना तो नहीं चाहता था, लेकिन खैर छोड़ो, लो यह पिंजरा संभालो।
मैं इस साधारण हार पर ही संतोष कर लूंगा। अब तुम इस हंस को छोड़ो या मारो, यह तुम्हारी मर्जी। फिर चिड़ीमार पिंजरा दे और हार ले तुरंत वहां से खिसक लिया। हम्म, देखो दोस्त, वह समझ रहा है कि मैं मूर्ख हूँ जो उसे मैंने इस हंस के बदले मोतियों का कीमती हार दे दिया, लेकिन वह मूर्ख क्या समझेगा कि उन तुच्छ मोतियों के हार से इस बेचारे के प्राण कितने कीमती हैं। सचमुच तुम बहुत महान हो राजकुमार। फिर राजकुमार ने हंस को पिंजरे से निकालकर जैसे ही छोड़ा, एक अत्यंत बूढ़ी हंसनी उड़ती हुई वहां आ पहुंची। माँ, माँ! ओह, तो इसकी माँ पहले से इस पर नजर रखे हुई थी। चलो, यह भी अच्छा हुआ। कुछ पलों बाद, तुमने मेरे बेटे की जान बचाई है नौजवान, मैं तुम्हारा यह एहसान कभी नहीं भूलूंगी। क्या तुम मुझे बताओगे कि तुम कौन हो और इस जंगल में क्यों भटक रहे हो? मैं अग्निद्वीप के राजा स्वर्गीय विक्रम सिंह का इकलौता पुत्र राजकुमार शेर सिंह हूँ, कहकर राजकुमार ने अपनी सारी आप बीती हंसनी को सुना दी। राजकुमार की कहानी सुनकर हंसनी को बीस साल पुरानी घटना याद हो आई। ओह, तो यह उसी राजा विक्रम सिंह का लड़का है जिसके हाथों मेरे स्वामी को मोक्ष प्राप्त हुआ था और मैंने उसकी मौत के लिए हंस से अभिशाप मांगा था। ओह, आज उसी के बेटे ने मेरे बेटे की जान बचाई। कुछ देर सोचने विचारने के बाद हंसनी अपने मुंह से काला मोती निकालकर राजकुमार के सामने डालती हुई बोली, राजकुमार, मैं तुम्हारी और कोई मदद तो नहीं कर सकती। इस मोती को रख लो, वक्त पड़ने पर यह तुम्हारे काम आएगा। मुझे हीरे मोतियों से कोई लगाव नहीं है हंसनी रानी, इसे तुम ही चुग लो, अपना आहार मुझे क्यों देती हो? इस काले मोती को साधारण मत समझो राजकुमार, यह जादुई मोती है, इसे रगड़कर तुम जो चाहो प्राप्त कर सकते हो। कहकर हंसनी अपने बच्चे के साथ आकाश में उड़ गई और राजकुमार उस काले मोती को आश्चर्य से उलट पुलट कर देखने लगा। क्या वास्तव में इससे मनचाही वस्तु प्राप्त की जा सकती है? तभी चूहा बोला, राजकुमार, तुम्हारी नेकी और दयालुता से शायद ईश्वर भी प्रसन्न है, तभी हंसिनी के द्वारा यह दुर्लभ मोती तुम्हें प्राप्त हुआ। अब तुम यहाँ ना रुक कर आगे बढ़ो, प्रभु की कृपा से एक दिन तुम अपना राज्य भी पालोगे। तुम ठीक कहते हो मित्र, आओ चलें। फिर चूहे को अपनी जेब में डालने के बाद राजकुमार ने अपने घोड़े के पास पहुंचकर प्यार से एक बार उसकी पीठ पर हाथ फेरा और उस पर सवार हो गया। अपने स्वामी का इशारा पाते ही घोड़ा सरपट एक दिशा में दौड़ पड़ा। इधर दुर्जन सिंह को जब अगले दिन यह मालूम हुआ कि राजकुमार महल से अचानक ही गायब हो गया है, तो पहले वह बहुत चिंतित हुआ, लेकिन जब राजकुमार कई दिनों के बाद भी वापस नहीं लौटा तो वह यह सोचकर कि जरूर राजकुमार रात को शिकार खेलने गया होगा और किसी शेर आदि का शिकार हो गया होगा, खुशी से फूला नहीं समाया। हा हा हा, अब हम ही अग्निद्वीप के राजा हैं। मुझे विश्वास है कि राजकुमार अब कभी वापस लौटकर नहीं आएगा। चलो तुम सब इसी खुशी में जाम से जाम टकराओ। जो आज्ञा महाराज। हा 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 हा।
लेकिन जब से राजकुमार गया था, रानी का रो रो कर बुरा हाल था। राजगुरु उन्हें हर प्रकार से दिलासा देने की कोशिश कर चुके थे, लेकिन रानी के आंसू थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। हे प्रभु, आखिर कहाँ चला गया राजकुमार? इस तरह तो रानी विलाप करते करते मर जाएगी। और रोते रोते ही एक दिन रानी बिस्तर से लग गई। राजगुरु, यदि शीघ्र ही राजकुमार वापस न लौटे तो महारानी का बचना मुश्किल है। ओह, फिर तो ईश्वर ही मालिक है। सैनिक तो राजकुमार को खोज खोज कर हार चुके हैं। उधर राजकुमार कई दिनों तक इधर उधर भटकते रहने के पश्चात एक नदी के तट पर पहुंचा। वहां एक शिला पर मोटे मोटे अक्षरों में लिखा था, चक्रमगढ़। इसका मतलब यह हुआ कि इस नदी के उस पार चक्रमगढ़ नाम का कोई देश है, लेकिन इस बड़ी नदी को मैं पार किस तरह करूंगा? जब राजकुमार का उस नदी को पार करने का कोई उपाय समझ में नहीं आया तो वह वहीं कुछ देर विश्राम करने बैठ गया। तभी उसके दिमाग में हंसनी के कहे शब्द गूंज उठे, यह मोती साधारण नहीं है राजकुमार, बल्कि जादुई मोती है। इसे रगड़कर तुम कुछ भी प्राप्त कर सकते हो। हंसनी की बात ध्यान में आते ही राजकुमार ने जैसे ही उस मोती को जेब से निकालकर रगड़ा। ओह, धुआं! लगता है जल्द ही कोई शक्ति प्रकट होने वाली है। पलक झपकते ही उस धुएं ने एक विशालकाय देव का रूप धारण कर लिया। क्या हुक्म है मेरे मालिक, मुझे क्यों याद किया? मैं चाहता हूं कि दो घंटों के भीतर भीतर इस नदी पर एक पुल बन जाए। दो घंटों में ही क्यों मेरे मालिक, कुछ ही पलों में तैयार हुआ जाता है, आप देखते रहिए। कहकर देव ने नदी की ओर हाथ घुमाया और कुछ बुदबुदाने लगा। छू मंतर फू फू। तुरंत नदी के दोनों ओर सैकड़ों छोटे बड़े विचित्र जीव पैदा हुए और तेजी से नदी के ऊपर पुल का निर्माण करने लगे। वाह, कमाल है। और वास्तव में उन विचित्र किस्म के प्राणियों ने कुछ ही पलों में नदी पर एक लंबा चौड़ा पुल तैयार कर दिया और अदृश्य हो गए। पुल तैयार है मालिक, मेरे लिए कोई और हुक्म? बस भाई, फिर जब किसी मदद की जरूरत पड़ेगी तो तुम्हें बुला लूंगा। अब तुम वापस इस मोती में आ जाओ। जो आज्ञा मालिक। कहने के साथ ही उस देव की आकृति धुएं में बदल गई और धुआं मोती में समाने लगा। जब धुआं मोती में समा गया तो राजकुमार ने मोती को जेब में डाला और घोड़े पर सवार हो पुल पार करने लगा। नदी पार करते हुए कुछ ही दूर पहुंचा होगा कि उसे सामने मीलों दूर तक फैला हुआ एक विशाल किला दिखाई दिया। हम्म, तो चक्रमगढ़ उस किले के भीतर बसा हुआ है। इधर जब द्वार रक्षकों की दृष्टि दूर से आते राजकुमार पर पड़ी तो वे चौंक उठे। अरे, यह कौन आ रहा है? वह भी नदी की ओर से? आश्चर्य है, उसने नदी कैसे पार कर ली? आने दो, उसी से पूछेंगे। फिर जैसे ही राजकुमार द्वार पर पहुंचा, द्वार रक्षकों ने उसे घेर लिया। ए, कौन हो तुम और तुमने नदी कैसे पार की? मेरा नाम शेर सिंह है और मैं नदी पर पुल बनाकर यहाँ तक पहुंचा हूँ। क्या कहा? तुम उस नदी पर पुल बनाकर यहाँ तक पहुंचे हो?
हाँ, विश्वास न हो तो चलकर देख लो। जरूर देखेंगे, चलो सैनिकों। और जब वे सैनिक राजकुमार को लेकर नदी के किनारे पहुंचे, कमाल है, हम वर्षों से लाख कोशिश करने के बावजूद भी इस नदी पर पुल नहीं बना सके, फिर तुमने अकेले इसे कैसे तैयार किया नौजवान? क्षमा कीजिए, यह भेद मैं आप लोगों को नहीं बता सकता। ठीक है, तुम हमारे साथ महाराज के पास चलकर अपना इनाम हासिल करो, क्योंकि उन्होंने यह ऐलान करवा रखा था कि जो कोई भी इस नदी पर पुल बनाएगा उसे मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। इनाम का मुझे कोई मोह नहीं, लेकिन मैं तुम्हारे महाराज के दर्शन अवश्य करना चाहूँगा। सैनिक राजकुमार को लेकर सीधे दरबार में अपने महाराज गोविंद सिंह के पास पहुंचे और उन्हें सारा किस्सा कह सुनाया। सुनकर राजा प्रसन्न होकर बोले, सुनो नौजवान, तुमने यह पुल बनाकर हमारे देश पर बहुत बड़ा उपकार किया है। हम तुमसे यह नहीं पूछेंगे कि तुमने उसे कैसे बनाया, लेकिन एक प्रार्थना हम तुमसे अवश्य करना चाहते हैं। हमें विश्वास है कि जब यह कठिन काम तुम कर सकते हो तो हमारा दूसरा काम भी केवल तुम ही कर सकते हो। उस काम के लिए भी हम तुम्हें मुंह मांगा इनाम देंगे। मैं आपके सैनिकों से पहले ही कह चुका हूँ महाराज कि मुझे इनाम का कोई मोह नहीं, अतः आप अपना कार्य बताइए। यदि संभव हुआ तो मैं उसे पूरा करने की कोशिश जरूर करूँगा। तो सुनो, एक भयानक राक्षस ने काफी समय से हमारे राज्य में बहुत उधम मचाया हुआ है। वह प्रतिदिन किसी न किसी युवती को उठाकर ले जाता है और उसका खून पी जाता है। हम चाहते हैं कि तुम उस राक्षस को मारकर हमें और हमारी प्रजा को उसके अत्याचारों से मुक्ति दिलाओ। वह राक्षस कहाँ रहता है महाराज? यह तो हमें भी नहीं मालूम नौजवान, उसकी खोज भी तुम्ही को करनी होगी। ठीक है महाराज, मैं उसे ढूंढकर समाप्त करने की पूरी कोशिश करूंगा। शाबाश नौजवान, अगर तुमने हमारी यह समस्या भी खत्म कर दी तो हम तुम्हारा एहसान जीवन भर नहीं भूलेंगे। उसके बाद राजा सैनिकों से संबोधित हुआ, सैनिकों, इन्हें आदरपूर्वक शाही मेहमान खाने में ले जाओ तथा इनकी पूरी देखभाल और सेवा शुश्रूषा करने का दास दासियों को आदेश दे दो। ध्यान रहे, इन्हें हमारे यहाँ किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। जो आज्ञा महाराज। सैनिकों ने राजकुमार को शाही मेहमान खाने के एक सुंदर कमरे में ठहराने के साथ साथ सेवा सुश्रूषा के दिए कुछ दासियों को भी वहां तैनात कर दिया। दासियों ने राजकुमार के कहने पर उसे और उसके मित्र चूहे को स्वादिष्ट स्वादिष्ट भोजन कराए। राजकुमार के घोड़े की भी शाही अस्तबल में पूरी देखभाल की जा रही थी। वह पूरा दिन राजकुमार का आनंद से बीता, क्योंकि काला मोती पास होने की वजह से वह निश्चिंत था। रात को जब सभी गहरी नींद सो गए और पूरे राजमहल में खामोशी छा गई तो उसने जेब से काला मोती निकालकर हथेली पर रगड़ा तो तुरंत ही, क्या हुक्म है मेरे आका? सुनो काले मोती के देव, तुम्हें इस बार उस राक्षस का अंत करना है जो चक्रमगढ़ के वासियों के लिए मुसीबत का कारण बना हुआ है। क्षमा चाहता हूँ मालिक, यह काम मेरे बस का नहीं, मैं उसे नहीं मार सकता। क्या? हाँ मालिक, मैं ठीक कह रहा हूँ। क्या तुम उस राक्षस से कमजोर और भयभीत हो? ऐसी बात नहीं है मेरे मालिक, दरअसल उस राक्षस को मारने के लिए एक विशेष मणि की जरूरत पड़ेगी और वह मणि।
यहाँ से बहुत दूर समुद्र के पार एक विशाल पर्वत की कंदरा में रह रहे एक भयानक सर्प के सिर पर जड़ी है। जो भी उस मणि को पास रखकर उस राक्षस से युद्ध करेगा, वही उसे मार सकता है। मैं उस पर्वत के ऊपर नहीं जा सकता, क्योंकि मुझे श्राप लगा हुआ है कि अगर मैं उस पर्वत पर चढ़ूंगा तो वहीं जलकर भस्म हो जाऊंगा। यदि तुम वह मणि किसी तरह मुझे लाकर दे सको तो मैं उस राक्षस को समाप्त कर सकता हूँ। ओह! कुछ देर तक सोच में डूबे रहने के पश्चात राजकुमार बोला, क्या तुम मुझे समुद्र पार उस विशाल पर्वत तक पहुंचा सकते हो जिसकी कंदरा में मणि वाला सर्प रहता है? हाँ मेरे मालिक, यह काम मैं कर सकता हूँ और साथ ही जब तक आप उस मणि को लेकर नहीं आ जाएंगे मैं पर्वत के पास ही आपका इंतजार करूँगा। ठीक है, तो हम कल रात वहाँ के लिए प्रस्थान करेंगे। अब तुम जाओ। जो हुक्म मालिक। कहने के साथ ही काला मोती का देव धुआं बनकर पुनः मोती में सिमट गया। अगले दिन सुबह, ए बहादुर नौजवान, तुमने उस राक्षस की तलाश में यहाँ से कब जाने का फैसला किया है? आज रात ही मैं उसकी खोज में निकलूंगा महाराज, लेकिन मेरी आपसे एक प्रार्थना है कि मेरे पीछे मेरे मित्र चूहे और घोड़े का पूरा पूरा ध्यान रखा जाए। तुम उन दोनों की जरा भी चिंता न करो नौजवान, उनका पूरा ध्यान रखा जाएगा। आश्वस्त होकर राजकुमार अपने कमरे में लौट आया और रात होने की प्रतीक्षा करने लगा। फिर रात होते ही उसने तैयार होकर राजा से विदा ली और महल से बाहर निकलकर पैदल ही एक ओर बढ़ने लगा। शीघ्र ही एक निर्जन स्थान पर पहुंचकर उसने जेब से काला मोती निकाला और उसे रगड़ा। तुरंत, क्या आप मेरे साथ उस पर्वत पर चलने के लिए तैयार हैं स्वामी? हाँ, परंतु मुझे इतनी दूर उस पर्वत तक पहुंचाओगे कैसे? आप मेरी हथेली पर बैठ जाइए मालिक, कुछ ही पलों में मैं आपको वहां पहुंचा दूंगा। ओह! फिर आश्चर्य में डूबा राजकुमार जैसे ही उस भीमकाय देव की हथेली पर बैठा, जिन्न आकाश में एक और उड़ चला। कुछ देर बाद, इस समय हम कहाँ पर हैं? बस अब आप अपनी मंजिल पर पहुंचने ही वाले हैं मालिक। देखिए नीचे समुद्र है, इस समुद्र के खत्म होते ही आपको वह पर्वत दिखाई देने लगेगा। जब समुद्र खत्म हुआ, वह देखिए मेरे आका, वह जो पर्वत दिखाई दे रहा है उसी पर्वत पर एक गुफा है जिसमें वह मणि वाला सर्प रहता है। लेकिन आपको अपना काम बहुत सावधानी से करना है, क्योंकि वहां उस राक्षस ने जिसे आप मारना चाहते हैं उस सर्प की रक्षा के लिए एक भयानक दैत्य रख छोड़ा है। लेकिन आप चिंता न करें, उससे मैं निपट लूंगा। अगले ही पल वह राजकुमार को लेकर पर्वत से कुछ ही दूर जमीन पर उतर पड़ा। सुनो मालिक, जब आप इस पर्वत पर चढ़ाई करेंगे तो सर्प का रक्षक दैत्य आपको मारने के लिए दौड़ेगा। आप तुरंत वापस लौट पड़ना और जब वह आपका पीछा करता हुआ पर्वत से नीचे उतरेगा तब मैं स्वयं उससे निपट लूंगा। ठीक है, मैं समझ गया, राजकुमार ने कहा और तलवार संभाल कर पर्वत पर चढ़ने लगा। उफ, काफी कठिन चढ़ाई है, जरा सी चूक हुई नहीं कि मेरी हड्डियों का भी पता नहीं चलेगा। परंतु अभी उसने कुछ ही चढ़ाई चढ़ी होगी कि एक भयानक आवाज से पूरा पर्वत कांप उठा। ए, कौन हो तुम? कैसे इस पर्वत पर आने की हिम्मत की? ठहरो, तुम्हें अभी मजा चखाता हूँ। ओह, यह भयानक आवाज किसकी हो सकती है? कहीं उसी रक्षक दैत्य की तो नहीं?
सोचता हुआ राजकुमार बोलने वाले की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाने लगा। तभी उसे कुछ ऊपर एक बहुत बड़ी चट्टान हिलती डुलती दिखाई दी। हे प्रभु, यदि यह चट्टान नीचे लुढ़की तो मेरा बचना बिल्कुल असंभव है। अभी राजकुमार उस चट्टान से बचने का कोई उपाय सोच ही रहा था कि वह हिलती डुलती चट्टान एक भयानक आकृति के दैत्य में परिवर्तित हो गई। हम्म, तो यह तुम हो, अब तुम नहीं बचोगे मूर्ख। Who who हा हा। ओह, वह रक्षक मालूम पड़ता है, मुझे तुरंत वापस लौट चलना चाहिए। अगले ही पल राजकुमार पर्वत से झटपट उतरकर उस तरफ दौड़ा जहां काला मोती का देव छिपा था। दैत्य भी पर्वत से उतरकर भयानक अट्टहास लगाता हुआ उसके पीछे दौड़ा। हा हा हा, भागकर कहाँ जाएगा मनुष्य। लेकिन जैसे ही वह दैत्य उस स्थान पर पहुंचा जहां देव छिपा था, देव ने अपने छिपने के स्थान से निकलकर उसे धर दबोचा। ए ए, कौन हो तुम? छोड़ो मुझे। माफ करना भाई, मैं अपने कर्तव्य से मजबूर हूँ। अपनी जान बचाना चाहते हो तो मुझसे मुकाबला करो। ही ही ही। उफ, लगता है जैसे दो पहाड़ आपस में टकरा गए हों। मालिक, आप समय नष्ट मत कीजिए और अपना काम कीजिए, इससे अब आपको कोई खतरा नहीं। ठीक है। फिर राजकुमार बंदरों जैसी फुर्ती के साथ पर्वत पर चढ़ने लगा, जबकि नीचे दैत्य और देव में भयानक द्वंद्व युद्ध छिड़ चुका था। पर्वत पर काफी ऊंचाई पर चढ़ने के पश्चात राजकुमार जैसे ही उत्तर की ओर मुड़ा, उसे एक गुफा का मुख दिखाई दिया। शायद इसी गुफा में रहता है वह मणिधारी सर्प। लेकिन गुफा के भीतर पहुंचते ही वह हवा में उड़ने लगा। उफ! कुछ देर हवा में उड़ते रहने के पश्चात राजकुमार जैसे ही धड़ाम से नीचे गिरा। आह! क्या राजकुमार वह मणि ला सका? काले मोती के देव पर जलकर भस्म हो जाने का श्राप क्यों लगा? क्या राजकुमार अपने राज्य को पुनः प्राप्त कर सका? दुर्जन सिंह ने राजा बनकर क्या क्या जुल्म ढाए? वह राक्षस कौन था और युवतियों को मारकर उनका खून क्यों चूस लेता था? यह सब हम जानेंगे अपने अगले वीडियो खूनी सिंहासन में। तब तक के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।